हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का एलन ऑनलाइन के इस प्लेटफॉर्म पे। आप सभी के ब्रेन स्टेमिना को बूस्टअप करने के लिए लास्ट सेशन में, लास्ट Brainstorm सेशन के अंदर हमने आप सभी लोगों को एक क्वेश्चन दिया था, आज हम उसका सॉल्यूशन देखने वाले हैं। तो बढ़े उसके सॉल्यूशन की तरफ, तो देखते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन है, यहाँ पर कुछ इस प्रकार का क्वेश्चन है। बोला गया है कि कोई कंपाउंड ए है जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला भी हमें गिवन है सी फोर एच एट, इसको different different sequence of reaction के थ्रू पास किया गया। फर्दर बोला गया कि कोई कंपाउंड ई बना। अब ये कंपाउंड ई कहाँ बन रहा है, ये देखिए, ये कंपाउंड ई बन रहा है यहाँ पर। इस कंपाउंड ई को अगेन एक और नई सीक्वेंस ऑफ रिएक्शन के थ्रू पास किया गया और वहां से हमें compound four as a resulting product देखने को मिला। और उसके रिगार्डिंग हमें बोला गया है कि identify the correct statement about the compound four. तो बढ़ते हैं इसके सॉल्यूशन की तरफ। तो कंपाउंड ए जिसका मॉलिक्यूलर फॉर्मूला हमें क्या गिवन है, सी फोर एच एट, ये हमारा कंपाउंड ए है। तो सबसे पहले तो हम क्या करें, इसका डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन पता कर लेते हैं। तो डिग्री ऑफ अनसैचुरेशन कितना आएगा हमारे पास, वन। तो यहां से हमें एक बात क्लियर हो गई कि यहां से हम बेसिकली इसके प्रोबेबल स्ट्रक्चर्स ड्रॉ कर सकते हैं। देखिए इजीली, एक पॉसिबिलिटी क्या है साइक्लोब्यूटेन, एक पॉसिबिलिटी क्या है वन मिथाइल साइक्लोप्रोपेन, ठीक। और पॉसिबिलिटी क्या है हमारे पास, कुछ इस प्रकार का नॉन टर्मिनल अल्कीन, एक ये पॉसिबिलिटी है। और क्या पॉसिबिलिटी है, यहां पर एक पॉसिबिलिटी हमारी टर्मिनल एल्कीन की, ठीक। और क्या पॉसिबिलिटी है, एक और अल्कीन पॉसिबल है हमारे पास ओपन चेन में कुछ इस प्रकार का। ये जो अल्कीन आपके सामने है इसका कॉमन नेम क्या है आपका, आइसोब्यूटाइल, ठीक है। अब देखिएगा यहां पर बोला गया है कि कंपाउंड ए का जब ट्रीटमेंट हमने किया dilute H two S O four के साथ तो कोई कंपाउंड आई बना, ये रहा हमारा कंपाउंड आई, और इसका फर्दर ट्रीटमेंट किया गया Z N C L two plus S C L के साथ, और वहां पर हमें क्या देखने को मिला, immediate turbidity. Z N C L two plus S C L हमारा क्या है, ल्यूकास रिएजेंट, और उस केस में हमें क्या देखने को मिल रहा है, इमीडिएट टर्बिडिटी। यानी इस, ये बात हमें कंफर्म हो गई कि जो हमारा कंपाउंड आई है वो क्या होगा, थ्री डिग्री अल्कोहल होगा। तो कंपाउंड आई हमारा क्या है, थ्री डिग्री अल्कोहल, ठीक। अब देखिएगा तो यहां से जो साइक्लिक वाली जो पॉसिबिलिटी थी वो तो हमारी क्रॉस हो गई। ओपन चेन में देखते हैं, इसको वन बोल दिया, इसको टू बोल दिया, इसको थ्री। देखिएगा अगर कंपाउंड वन एंड टू को, इन दोनों कंपाउंड का जब हमने ट्रीटमेंट किया dilute H two S O four से, तो यहाँ पर हमारे पास two degree alcohol as a product देखने को मिलेगा। और हम जानते हैं कि टू डिग्री अल्कोहल का जब हम ल्यूकास रिएजेंट से ट्रीटमेंट करते हैं तो हमें टर्बिडिटी अराउंड फाइव मिनट्स के समथिंग में देखने को मिलती है। वहीं जब कंपाउंड थ्री का हमने ट्रीटमेंट किया dilute H two S O four से, यहाँ पर इस कंपाउंड का हमने ट्रीटमेंट किया dilute H two S O four से, तो यहाँ पर हमारा थ्री डिग्री कार्बोकैटायन बनेगा, वहीं पर वाटर अटैक कर देगा और यहाँ से जो रिजल्टिंग प्रोडक्ट देखने को मिलेगा that will be three degree alcohol. तो यहाँ से बात कंफर्म हो गई कि जो हमारा यहाँ पर जो थर्ड वाली अल्कीन है that is isobutylene, यही हमारा रिक्वायर्ड कंपाउंड ए है, ऐसा अभी हमें प्रोबेबली पता चला है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। और यही बोला गया कि जो हमारा थ्री डिग्री अल्कोहल है, यहाँ पर जब इसका NaOI, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं NaOH प्लस I to के फॉर्म में, तो ये बेसिकली हमारा कोई आयोडोफॉर्म या हैलोफॉर्म रिएक्शन शो नहीं करेगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर हमें बोला गया है कि जो कंपाउंड ए है सी फोर एच एट, जब इसका हॉट अल्कलाइन KMnO4 से ट्रीटमेंट किया जाएगा तो कोई कंपाउंड बी बनेगा और साथ में कोई गैस इवॉल्व होगी, और उस गैस का बेसिकली यहाँ पर ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से ट्रीटमेंट किया गया फॉलोड बाय एसिडिफिकेशन, तो कंपाउंड सी बना, और फर्दर कंपाउंड सी का बेस फॉलोड बाय इलेक्ट्रोलिसिस से ट्रीटमेंट किया गया तो कंपाउंड एच बना। वहीं सेम कंपाउंड ए को डिफरेंट सीक्वेंस ऑफ रिएक्शन के थ्रू जब ट्रीटमेंट किया गया तो यहाँ पर बेसिकली रिजल्टिंग जो प्रोडक्ट है बी, उसका जब NaOI से ट्रीटमेंट किया गया तो यहाँ से भी हमें फाइनल इस सीरीज ऑफ रिएक्शन के थ्रू कंपाउंड जी मिला, और जी का जब किसी रिएजेंट आर से ट्रीटमेंट किया गया तो वापस हमें कंपाउंड एच मिला। तो देखते हैं इसको ये कैसे प्रोसीड हो रहा होगा, देखिएगा। तो यहाँ पर हमें ये पता चल चुका है कि जो हमारा कंपाउंड ए है वो है हमारा आइसोब्यूटाइलिन, जिसका स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार है। जब इसका हमने ट्रीटमेंट किया हॉट अल्कलाइन KMnO4 से, hot alkaline KMnO4 potassium permanganate से, तो क्या होगा बेसिकली सिंपली हमारी ऑक्सीडेशन रिएक्शन होगी। हमें इस डबल बॉन्ड को ब्रेक कर देना है और जिस डबली बॉन्डेड कार्बन के पास हाइड्रोजन है उसे ऑक्सीडाइज करके कहाँ ले जाना है, कार्बोक्सिलिक एसिड में। यहाँ पर एक ही कार्बन है तो इसे हम कहाँ ले जाएंगे, फॉर्मिक एसिड में। ठीक, और ये जो डबली बॉन्डेड कार्बन है इसके पास कोई हाइड्रोजन अवेलेबल नहीं, तो सिंपली ये कहाँ चला जाएगा हमारा, ये चला जाएगा आपका कीटोन में। तो यहाँ पर acetone as the resulting product देखने को मिलेगा। और बोला गया है कि जो यहाँ पर ये चूंकि हमारा जो फॉर्मिक एसिड है रूम टेम्परेचर पे इतना स्टेबल नहीं होता है, तो ये फर्दर आपका ब्रेकडाउन हो जाएगा कि इसमें H two O plus C O two में, C O two in the form of gas हमें देखने को मिलेगा। किस फॉर्म में हमें देखने को मिलेगा, गैस में। और यही बात हमसे बोली गई है कि यहाँ पर जो गैस बनेगा उसका ट्रीटमेंट किया गया ग्रिग्नार्ड रिएजेंट ETMgCl से। तो यहाँ पर क्या होगा, simply ET as a nucleophile इस कार्बन पर अटैक कर देगा और सिंपली यहाँ से हमारा क्या बन जाएगा, फॉलोड बाय एसिडिफिकेशन। इसको रिएजेंट वन बोल दिया हमने, इसको रिएजेंट टू बोल दिया, तो यहाँ से हमारा क्या बन जाएगा, प्रोपेनोइक एसिड बन जाएगा, C H three C H two C O H, ये बन गया हमारा प्रोपेनोइक एसिड। अब इस प्रोपेनोइक एसिड का फर्दर ट्रीटमेंट किया गया NaOH से, तो सिंपली हमारी एसिड बेस रिएक्शन होगी और क्या बन जाएगा हमारा sodium salt of the carboxylic acid बन जाएगा आप सभी का। देखिएगा ये बन गया आपका C H three C H two C O O minus N A plus, ये बन गया आपका sodium salt of carboxylic acid. अब इस sodium salt of carboxylic acid का इलेक्ट्रोलिसिस किया गया। ये कौन सी रिएक्शन है हमारी, कॉल्बे इलेक्ट्रोलिसिस। तो सिंपली ये जो पार्ट है इस पार्ट को हमें CO2 के फॉर्म में यहाँ से बाहर कर देना है और ये जो रिमेनिंग पार्ट है इसका हमें फ्री रेडिकल बना देना है। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा हमारा C H three C H two free radical. ये काफ़ी सारे फ्री रेडिकल होंगे तो एक दूसरे के साथ कंबाइन हो जाएंगे कुछ इस प्रकार से आपका।
ये देखिए फ्री रेडिकल एक दूसरे से कंबाइन होंगे और आपका रिजल्टिंग जो प्रोडक्ट बनेगा that will be C H three C H two C H two C H three, that is N butane. ये क्या बन गया आपका फाइनली यहाँ पे प्रोडक्ट एन ब्यूटेन बन चुका है और यही हमारा कंपाउंड एच है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर इस कंपाउंड को बी बोला गया है, देख लेते हैं एक बार वापस, हाँ, कि कंपाउंड बी को इस सीक्वेंस ऑफ रिएक्शन के थ्रू हमें जी तक लाना है और फिर जी को किसी रिएजेंट से ट्रीटमेंट करके वापस एच तक लाना है। तो इस सीक्वेंस ऑफ रिएक्शन को हम नेक्स्ट पेज पे देख लेते हैं। <clears throat> तो ये हो गया हमारा कंपाउंड, बेसिकली बी क्या है हमारा कंपाउंड एसीटोन, यही हमारा कंपाउंड बी है। इस कंपाउंड का हमने ट्रीटमेंट किया गया NaOI से। NaOI को हम लिख सकते हैं NaOH प्लस I2 के फॉर्म में। तो ये हमारा कौन सा रिएक्शन होगा बेसिकली यहाँ पर इस गिवन कार्बोनिल कंपाउंड का बेस एंड हैलोजन के साथ हमने ट्रीटमेंट किया, तो ये हमारी कौन सी रिएक्शन है, हैलोफॉर्म रिएक्शन है। तो अब देखिए हैलोफॉर्म रिएक्शन के थ्रू हमारा क्या होगा, इस पार्ट को हम बाहर कर देंगे in the form of C H I three, और ये सी एच आई थ्री हमें किस फॉर्म में देखने को मिलेगा, येलो पीपीटी की फॉर्म में। यही हमारा कंपाउंड क्या है, ई, यही हमारा कंपाउंड क्या है आपका ई, ये हमें येलो पीपीटी के फॉर्म में, फॉर्मेट में देखने को मिलेगा। ठीक है, और साथ में यहाँ पर sodium salt of carboxylic acid O minus N A plus, और ये आपका सी एच थ्री ओ। ठीक है, इस कंपाउंड का फर्दर एसिडिफिकेशन किया गया sodium salt of carboxylic acid का, तो यहाँ से हमें फाइनल एसिटिक एसिड मिल जाएगा। ठीक है, इस एसिटिक एसिड का फर्दर ट्रीटमेंट किया गया NaOH और CO से, तो ये हमारी कौन सी रिएक्शन होगी, सोडा लाइम डीकार्बोक्सिलेशन रिएक्शन होगी, जिसके थ्रू यहाँ से ये part in the form of CO2 gas बाहर निकल जाएगा और यहाँ पर क्या बनेगा, C H three minus anion generate होगा आरडीएस स्टेप के अंदर, और उसी एनायन का हम क्या कर देंगे, बेसिकली एसिडिक मीडियम से ट्रीटमेंट कर देंगे, तो आपका क्या बन जाएगा, यहाँ से मेथेन गैस बन जाएगी। यहाँ से क्या बन जाएगा, मेथेन गैस। इसी मेथेन को नेक्स्ट Cl2 light से ट्रीटमेंट किया गया, तो ये हमारा क्या होगा, फोटोक्लोरिनेशन रिएक्शन होगी, फ्री रेडिकल मैकेनिज्म के थ्रू पास करेगी और यहाँ से हमारा बन जाएगा C H three C L methyl chloride. अब देखिएगा इस मिथाइल क्लोराइड का हम किसी रिएजेंट से ट्रीटमेंट कर रहे हैं, तो सिंपली यहाँ पर हम किससे ट्रीटमेंट कर दें, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट, जो कि कुछ इस प्रकार का C H three C H two M G C L. तो जैसे ही रिएक्शन होगी तो फाइनली जो प्रोडक्ट होगा हमारा क्या बनेगा, C H three C H two C H two C H three, यही हमारा फाइनल प्रोडक्ट एच बन गया। ठीक है, तो यहाँ पर जो हमारा रिएजेंट आर है वो क्या हो, कुछ इस प्रकार का ग्रिग्नार्ड रिएजेंट हो। तो ये यहाँ तक हम फाइनली कंपाउंड एच तक पहुंच चुके हैं। अब देखिएगा <clears throat> क्या बोला गया है फर्दर, फर्दर बोला गया है कि जो कंपाउंड ई है, अभी हमने देखा कि कंपाउंड ई हमारा क्या है, बेसिकली कंपाउंड ई क्या है हमारा सी एच आई थ्री, यही हमारा कंपाउंड है। इसको जब सिल्वर मेटल की प्रेजेंस में हीट किया गया तो कोई कंपाउंड वन बना। तो सिंपली जब किसी हैलोफॉर्म कंपाउंड को जब हम सिल्वर मेटल की प्रेजेंस में हीट करेंगे तो हमारा क्या बन जाएगा, यहाँ से अल्काइन बन जाएगा। तो यहाँ पर जो हमारा कंपाउंड वन बनेगा ये क्या बनेगा, अल्काइन, दैट इज एसिटिलीन।
ठीक, फर्दर इस कंपाउंड को ट्रीटमेंट किया गया two equivalent of N N S two sodamide. तो यहाँ पर क्या होगा, आपका एसिड बेस रिएक्शन होगी। यहाँ पर हमारे पास क्या है, दो टाइप, बेसिकली यहाँ पर दो एसिडिक हाइड्रोजन अवेलेबल है, तो यहाँ पर हमारा डायनाइन बन जाएगा और डायनाइन फर्दर क्या करेगा आपका न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन करेगा, जिसके थ्रू आपका एक किसमें कन्वर्ट हो जाएगा आपका नॉन टर्मिनल अल्काइन के अंदर। ये कन्वर्ट हो गया आपका नॉन टर्मिनल अल्काइन और यही आपका कंपाउंड टू है। ठीक, अब इस कंपाउंड टू का फर्दर हमने क्या किया, H two P D B S O four से ट्रीटमेंट किया गया। ये क्या है हमारा पॉइजन हाइड्रोजनेशन, जिसके थ्रू ये जो नॉन टर्मिनल अल्काइन है किसमें कन्वर्ट हो जाएगा हमारा सिस अल्कीन में। ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगा हमारा सिस अल्कीन में, कुछ इस प्रकार से कन्वर्ट हो जाएगा। ये ये हमारा बन चुका है सिस अल्कीन और यही हमारा कंपाउंड थ्री है। ठीक, ये हमारा कंपाउंड थ्री है। अब इस कंपाउंड थ्री का हमने ट्रीटमेंट किया गया ऑस्मियम टेट्राऑक्साइड से फॉलोड बाय सोडियम बोरोहाइड्राइड से हमने ट्रीटमेंट किया गया। तो ये हमारी कौन सी रिएक्शन होगी, सिन डाइहाइड्रोक्सिलेशन रिएक्शन। और चूंकि हमारा जो अल्कीन है, कैसा अल्कीन है आपका, सिस अल्कीन है, सिस अल्कीन है आपका, और ये जो रिएजेंट है यहाँ पर कैसा एडिशन होगा, बेसिकली यहाँ पर आपका सिन एडिशन। कौन सा एडिशन होगा, सिन एडिशन। तो इसके थ्रू जो प्रोडक्ट फोर बनेगा आपका, कंपाउंड फोर बनेगा, वो कैसा बनेगा आपका, इरिथ्रो प्रोडक्ट बनेगा। और उसकी शक्ल आपको कैसी दिखेगी, मैं यहाँ लिख देता हूँ, कुछ इस प्रकार का आपको फाइनल रिजल्टिंग प्रोडक्ट देखने को मिलेगा, C S three, C S three, O H, O H और यहाँ पर आपके हाइड्रोजन। तो ये हमारा रिजल्टिंग कंपाउंड फोर होगा। तो ये देखिए यहाँ पर जो कंपाउंड फोर हमें देखने को मिला है, इस कंपाउंड फोर में दोनों कायरल सेंटर्स के अबाउट दोनों जो हाइड्रोक्सिल ग्रुप है वो बेसिकली हमारे कैसे हैं, सेम साइड है। तो कैसा प्रोडक्ट मिला हमें, इरिथ्रो प्रोडक्ट देखने को मिला। यही हमारा कंपाउंड फोर है। तो देख लेते हैं इसके रिगार्डिंग क्या क्या स्टेटमेंट गिवन है। Basically it is optically active compound. देखते हैं तो जो हमारा कंपाउंड फोर बना, इस कंपाउंड फोर के अंदर बेसिकली हमारा क्या है, ये देखिए आप, ये जो कंपाउंड फोर बना इसके अंदर हमारा क्या है, प्लेन ऑफ सिमेट्री प्रेजेंट है। प्लेन ऑफ सिमेट्री आपका क्या है, प्रेजेंट है। इसकी वजह से हमारा कंपाउंड क्या हो गया, ऑप्टिकली इनएक्टिव हो गया। Next, there is no symmetry element in the compound four. कैसे नहीं है भाई, अभी तो हमने देखा इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री आपका मौजूद है। Net rotation of the plane polarise light is zero degree. तो देखते हैं, तो चूंकि जो हमारा कंपाउंड फोर है बेसिकली वो कैसा कंपाउंड है आपका, मीजो कंपाउंड है। तो meso compound basically internal compensation की वजह से आपका जो उसका नेट रोटेशन होगा प्लेन पोलराइज लाइट का वो क्या होगा, जीरो डिग्री। तो स्टेटमेंट आपका बिल्कुल करेक्ट है, यहाँ पर सी स्टेटमेंट बिल्कुल करेक्ट है, ए और बी रॉन्ग स्टेटमेंट है। नेक्स्ट बोला गया है the above resulting compound is erythro, बिल्कुल सही बात है, ये हमारा जो रिजल्टिंग कंपाउंड है कैसा है, इरिथ्रो, इरिथ्रो प्रोडक्ट है हमारा।
ठीक, तो इस बिहाफ पर हमारा डी स्टेटमेंट भी बिल्कुल करेक्ट हो गया। तो देखिए इस क्वेश्चन के थ्रू हमें कितनी सारी रिएक्शन, कितने सारे रिएजेंट आने चाहिए थे ताकि हम फाइनल प्रोडक्ट जो हमारा प्रोडक्ट फोर है, बेसिकली कंपाउंड फोर है, उसको प्रिडिक्ट कर पाएँ। और उस कंपाउंड को प्रिडिक्ट करने के बाद भी ये सारे स्टेटमेंट जो कि हमारे स्टीरियो केमिस्ट्री से रिलेटेड है उनको हम बिल्कुल सही प्रेडिक्ट कर पाएँ। सो, इसी के साथ अब यहाँ पर आपको क्या होगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपको यहाँ पर Brainstorm Series का देखने को मिलेगा। आप सभी उसे बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करें, सॉल्व करें और कमेंट बॉक्स में अपना आंसर हमें जरूर लिखें। सो, इसी के साथ आप सभी लोगों से नए क्वेश्चन के साथ मिलेंगे। Thank you.